हाई गाईज, so welcome back to my channel पीछले वीडियो में हम लोग देख चुके थे साइन्ड माइगनिचूड रिपर्जेंटेशन और बायनेरी नमबर इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 1s complement representation ठीक है तो 1s complement representation बहुत आशान है इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे तो सबसे पहले क्या होता कि अगर हमारा number plus x हो तो जो उसका 1s complement representation होगा वो सेम होगा ठीक है और अगर हमारा number a minus x हो तो उसका जो complement होगा जो plus x था न उसका complement कर दोगे तो हमारा minus x आजएगा ठीक है तो यह हमारा होता है 1s representation तो यहाँ पर आप analysis कर सकते हो कि 1s complement का मतलब क्या होगा कि जो जो हमारा number positive होगा वो सेम है as sign magnitude होगा ठीक है sign magnitude ठीक है और जो हमारा negative number होगा न उसको compliment of compliment of positive number compliment of number including with left including left most bit देखते हैं इसको अच्छे तरह से देखते हैं let's take an example so suppose हमारे पास 4 है ठीक है तो इसका जो हमारा जो 1s complement में होगा वो हमारा 4 हो जाएगा ठीक है और अगर हमारा number plus minus 4 है suppose minus 4 है तो जो इसका जो हमारा 1s complement representation होगा वो क्या अब इसको आप क्या लिख सकतो 0100 और यह हमारा जो number होगा वो plus 4 का complement होगा तो plus 4 का मतलब क्या था 0100 अब इसका complement ले लो तो 1011 तो यह हमारा number हो गया 1s complement में ठीक है let's take another example ठीक है माल लेज़े हमारा plus 7 है तो plus 7 का जो हमारा sign magnitude में और 1s complement same होता है तो इसको आप कैसे लिख हो 0111 तो हमारा हो गया अब negative में minus 7 का लिखना है तो क्या करना है कि जो positive 7 है plus 7 का complement करना है तो plus 7 क्या आ रहा था 011 और इसका whole complement तो 1000 ठीक है और माल लिए जाए binary में नंबर दिया हुआ suppose कोई number दिया हुआ binary में 1001 यह दिया हुआ क्या होगा ठीक है decimal representation तो सबसे पहले हमें देखना है leftmost bit leftmost bit हमारा क्या है one है तो यह हमारा number हो जागा negative और अब क्या करना है leftmost bit including complement करना है तो 1001 का पूरा का complement कर देंगे तो हमारा हो जागा यह क्या हो जागा जीरो वान वान जीरो तो इसको क्या लिखेंगे six तो यह माइनस six का यह होता है representation in one's complement ठीक है यह हमारा था one is complement एक और सपोस्पोस्ज देते हैं zero one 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 है इसका हो यह मा लिए जाए one is complement है तो इसका decimal में क्या हो जागा तो यह लेफ्ट मोस्ट बीट क्या है जी तो यह positive हो जाएगा और positive होगा तो यह से माइस sign magnitude तो यह हो माइनस one माइनस one माइनस one तो अगर एन हमारा तो अगर हमारा थिरी भीट है तो थिरी हो जाएगा तो माइनस two two power three minus one two four minus three minus three to plus three तो इसका disadvantage क्या है इसका भी disadvantage यह है दोस्तों कि जो हमारा जो representation of one is complement में plus zero और minus zero दोनों include होता है जैसे plus three से minus three जाओगे तो दोनों आ जागा यह हमारा disadvantages से ठीक है एक और example देख लेते हैं ठीक है माल लिया जाए zero one one दिया हुआ है तो यह हमारा माल लिया जाओ one is complement है ठीक है यह अल्रेडी का चुक है क्या माल लिया यह है ठीक है तो वन एस complement तो इसका decimal में लिखना है माल लिया जाए हमें decimal में लिखना है तो फर्स्ट बीट क्या है बन तो यह हमारा हो जागा नेगेटिव नंबर और होल का complement कर देंगे वान वान जिरो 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 यह होल का complement कर गए तो यह क्या हो जागा जीरो कि जीरो वन वन जीरो यह सिक्स हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे कि अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे एक चीज और इसमें होता है दोस्तों कि अगर माल यह जीरी यह टू एबन जीरो है तो वान एस कंप्लिमेंट में आप क्या कर गए कि इसको आप एक्स्टेंड कर सकते हो ऐसे तो जैसे यह जीरो है ना तो इसको जीरो एक्स्टेंड कर दो और अगर वन है तो एक्स्टेंड कर सकते हैं यह हमें धियान रखने का भी कभी कोस्टन दे दिया जाएगा ठीक है, अगले वीडियो में हम लोग addition and subtraction देखें, addition, basically subtraction is nothing but addition of minus number, okay, so next video में हम लोग देखेंगे addition of 1s complement number, okay guys, so thank you for watching this video, please do subscribe my channel and support us, okay.